Actress Mandirabedi इस वक्त सदमे में हैं क्योंकि उनके पति RajKaushal अचानक उन्हें छोड़कर चले गए। RajKaushal ने शादी के इतने साल तक कभी बीवी को अकेला नहीं छोड़ा, लेकिन मौत के आगे वो भी हार गए। Mandirabedi की बात करें तो वो अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपनी फिटनेस और बेबाक बयानों के लिए भी जानी जाती हैं। Mandira जिस भी काम में हाथ लगाती हैं उसे बेहतरीन बना देती हैं और इसीलिए लोग उनके काम व स्टाइल के दीवाने हैं। कोलकाता में जन्मी Mandirabedi एक पंजाबी परिवार से ताल्लुक रखती हैं। पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने एक्टिंग में कदम रखा। साल उन्नीस सौ चौरानवे में सीरियल शांति से Mandira ने अपना करियर शुरू किया और अपने ही सीरियल से वो घर घर में छा गई। टीवी शो शांति में पहनावे से एकदम साधारण दिखने वाली शांति यानी Mandirabedi इरादों से एकदम चट्टान थीं और रियल लाइफ में भी वो ऐसी ही हैं। इसके बाद उन्होंने कई टीवी सीरियल्स में काम किया। इसके बाद उन्होंने क्रिकेट मैचों के लिए बतौर टीवी प्रेजेंटर का काम किया। उन्होंने I P L दो और तीन को भी होस्ट किया। बॉलीवुड में उनकी एंट्री हुई सदाबहार फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे से। Mandira ने शादी की डायरेक्टर RajKaushal से उन्नीस सौ निन्यानवे में। दोनों की लव मैरिज थी और परिवार वाले इस शादी के लिए राजी नहीं थे, लेकिन इनके प्यार के आगे सभी झुक गए। Mandira का नाम क्रिकेटर युवराज सिंह के साथ भी जुड़ चुका है। दरअसल साल दो हज़ार तीन में विश्व कप के दौरान एक अफवाह ने जोर पकड़ लिया कि Mandirabedi और युवराज सिंह का अफेयर चल रहा है, लेकिन इस बारे में ना कभी Mandirabedi ने कुछ कहा था और ना ही युवराज सिंह ने। हालांकि इस पर Mandira के पति RajKaushal ने रिएक्शन देते हुए इन सब अफवाहों पर लगाम लगा दिया था। उन्होंने कहा था, Mandira और मेरी शादी में एक दूसरे पर विश्वास सबसे महत्वपूर्ण है। Mandira और मैं एक ऐसी इंडस्ट्री में काम करते हैं जहां पर हम रोजाना एक से एक अट्रैक्टिव लोगों से मिलते हैं, इसलिए हमें एक दूसरे पर यहाँ और भी ज्यादा विश्वास करने की जरूरत होती है। RajKaushal की इस बात से ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इनके बीच का रिश्ता कितना मजबूत था। ऐसे परफेक्ट लाइफ पार्टनर का यूं छोड़ जाने से कोई भी महिला टूट जाए। बता दें कि RajKaushal के पीछे उनके परिवार में पत्नी Mandira, एक बेटा और बेटी हैं। बेटी तारा के साथ तो राज बहुत कम ही समय बिता पाए। पिछले साल ही राज और Mandira ने बेटी तारा को गोद लिया था। बस भगवान अब तो Mandira को हिम्मत दे ताकि वो इस समय में दुख को संभाल सके।
Nari से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।